सुप्रीम कोर्ट में एसबीआई की ओर से इलेक्टोरल बॉन्ड की जानकारी पेश कर दी गई है। इसको लेकर एसबीआई ने 13 मार्च को सुप्रीम अदालत में एक हलफनामा दायर किया और पूरी जानकारी दी है। अब इस मामले पर मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार का बुधवार को बयान आया है। सीईसी जम्मू-कश्मीर में आगामी लोकसभा चुनाव की तैयारियों की समीक्षा करने लिए पहुंचे हैं। मीडिया से बातचीत के दौरान सीईसी राजीव ने बताया कि सुप्रीम कोर्ट ने एसबीआई को डेटा देने के लिए कहा था, जो उन्होंने कल 12 मार्च को समय से डाटा उपलब्ध करवा दिया है। उन्होंने कहा कि चुनाव आयोग हमेशा से पारदर्शिता के पक्ष में रहा है। मैं जाऊंगा और डेटा देखूंगा और समय से डेटा प्रकाशित करेंगे। सुप्रीम कोर्ट की ओर से गत 15 फरवरी 2024 को ऐतिहासिक फैसला सुनाया था और केंद्र सरकार की चुनावी बॉन्ड योजना को रद्द करते हुए इसको असंवैधानिक करार दिया था। साथ ही चुनाव आयोग को डोनेशन देने वालों, उनकी ओर से डोनेट की गई राशि और उसे हासिल करने वालों का पूरा खुलासा करने का आदेश दिया था।